हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत गोयल और आज इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं Nokia 3310 के बारे में दोस्तों, जो कि कल MWC में लॉन्च हो गया है दोस्तों। इसी के साथ दोस्तों नोकिया ने तीन अपने फोन्स लॉन्च कर दिए हैं ग्लोबली। Nokia 6 जो कि पहले ही अवेलेबल था चाइना में दोस्तों, उसको ग्लोबली अनाउंस कर दिया गया है। इस और इसी के साथ आपको Nokia 3 और Nokia 5 भी देखने के लिए मिल गए हैं दोस्तों। इस वीडियो में अगर मैं बात करूं Nokia 3310 के बारे में दोस्तों, तो वो एक काफ़ी इंटरेस्टिंग फोन निकल के सामने आया है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था दोस्तों, इस फोन में एंड्रॉयड होने की संभावना बहुत ही कम थी और इस फोन में आपको Feature Phone देखने के लिए मिलेगा दोस्तों, एंड्रॉयड आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा इस फोन में। अगर हम बात करूं इस फोन की Specifications की, तो इस फोन में आपको कुछ खास तो देखने के लिए नहीं मिलेगा दोस्तों, क्योंकि ये Feature Phone है। लेकिन जो बैटरी इसमें दी गई है दोस्तों, जो कि नोकिया का कहना है कि इसमें लगभग 30 दिन का आपको स्टैंड बाय टाइम मिलेगा, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों। उनका कहना है कि पुराना Nokia 3310 था, उससे लगभग 10 गुना ज़्यादा इसकी बैटरी रखी गई है दोस्तों। अगर मैं बैटरी कैपेसिटी की बात करूं दोस्तों, तो इसमें आपको 1200 एम एच की बैटरी देखने के लिए मिलेगी। इसी के साथ इसमें आपको दोस्तों एक रियर कैमरा देखने के लिए मिलेगा जो कि 2 मेगापिक्सल का है और उसमें आपको एक फ्लैश भी देखने के लिए मिल जाती है दोस्तों। इस फोन में आपको इंटरनेट की कनेक्टिविटी भी देखने के लिए मिलेगी दोस्तों और इसमें आपको ओपेरा मिनी प्री इंस्टॉल मिलेगा, जिसकी मदद से आप इंटरनेट ब्राउज कर पाएंगे। इसमें आपको snakes game भी मिल जाएगी दोस्तों, जिसका एक नया वर्जन गेम ऑफ की द्वारा लॉन्च किया गया है और उसमें आपको वो प्री इंस्टॉल देखने के लिए मिलेगा। तो ये काफी अच्छी खबर है दोस्तों। काफी टाइम से हमें लीक्स मिल रहे थे कि Nokia 3310 दोबारा लॉन्च होने वाला है, तो MWC में नोकिया ने Nokia 3310 को Relaunch कर दिया है दोस्तों। काफी डिफरेंट कलर्स में इसे लॉन्च किया गया है दोस्तों। देखना होगा कि क्या ये भी वैसा ही एक पुराना Nokia 3310 की तरह निकल के सामने आता है, क्या ये भी काफी स्ट्रॉन्ग बिल्ड के साथ निकल के सामने आता है या नहीं दोस्तों। इसमें आपको 2.4 इंच की कलर स्क्रीन देखने के लिए मिलेगी दोस्तों, जैसा कि आप फोटोज में देख सकते हैं यहाँ पे। इसमें आपको एफएम रेडियो और Music प्लेयर की सपोर्ट भी मिल जाएगी दोस्तों। सोलह एमबी की इंटरनल स्टोरेज इसमें आपको देखने के लिए मिलेगी और इसी के साथ आप इसमें माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट भी लगा सकते हैं, जिसकी मदद से आप इसमें सॉन्ग्स वगैरह सेव कर पाएंगे दोस्तों। और उन्हें 3.5 mm हेडफोन जैक भी दिया गया है दोस्तों। तो ये काफी अच्छी न्यूज निकल के सामने आई है दोस्तों। अगर मैं इसकी प्राइस की बात करूं तो लगभग 45 डॉलर्स रखी गई है, जिसको अगर हम कन्वर्ट करें दोस्तों तो लगभग 3500 के करीब बनती है। लेकिन मेरे हिसाब से इस फोन की कीमत जो है 4000 के करीब रखी जाएगी दोस्तों। अगर मैं पर्टिकुलर इस फोन की प्राइस की बात करूं दोस्तों, तो मेरे हिसाब से इसकी प्राइस थोड़ी सी ज्यादा रहेगी दोस्तों, क्योंकि आजकल ऐसा है कि मार्केट में अगर Feature Phone की बात करें दोस्तों, तो Backup Phone की अगर मैं सिर्फ बात करूं तो आपको हज़ार की कीमत, हज़ार के अंडर अंडर भी काफ़ी फोन्स देखने के लिए मिल जाते हैं। तो उन लोगों के लिए जिनको जस्ट एक Backup Phone चाहिए दोस्तों, शायद चार हज़ार रुपये खर्चने भी ज़्यादा होंगे। देखते हैं दोस्तों जब इंडिया में लॉन्च होता है तो किस प्राइस के साथ ये लॉन्च होता है और कैसी इसकी बिल्ड क्वालिटी हमें देखने के लिए मिलती है, इसकी बैटरी लाइफ कैसी हमें देखने के लिए मिलेगी आने वाले टाइम में। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपके इसके बारे में कुछ सवाल या सुझाव हैं तो हमें कमेंट्स में बताइएगा दोस्तों। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। हम रोजाना आपके लिए ऐसे वीडियोस बनाते रहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।